नहीं मिला तो हम अभी भी उम्मीद करते हैं, क्योंकि आज बजट पेश हुआ है, पारित नहीं हुआ है, कि वित्त मंत्री जी ध्यान देंगे और विशेष राज्य का दर्जा बिहार को मिलेगा। हम लोग इस मांग को लगातार उठा रहे हैं, उठाते रहेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि इस मांग पर जरूर केंद्र की सरकार ध्यान देगी।
आज भारत के संसद में 2022-23 का आम बजट पास हुआ है, जिसको लेकर कई लोगों में उत्साह भी है तो कई लोग जो हैं वो नाराज़ भी नज़र आ रहे हैं। देखिए, बिहार में आज जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha ने पहले एक ट्वीट किया, जहां पर उन्होंने लिखा कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला, इसके लिए नाराज़ हूँ। और कहीं ना कहीं इसको लेकर जो अब थी सरगर्मियाँ तेज़ हो गई, ऐसे में लगातार पलटवार शुरू हो गए, जिसके बाद खुद आज Upendra Kushwaha ने बयान दिया और कहा है कि बिहार को जिस तरीके से स्पेशल कैटेगरी में रखना चाहिए था वो नहीं रखा गया है। बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए था ताकि बिहार में आए दिन जिस तरीके से बिहार के विकास के लिए लोग बात कर रहे हैं वो होती, बिहार में विकास होता, क्योंकि केंद्र सरकार ने पहले ही बताया था कि बिहार कई मायने में फिसड्डी है। इसको लेकर अब बिहार को कहीं ना कहीं विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। देखिए इसको लेकर क्या कुछ कह रहे हैं Upendra Kushwaha. सर, आज आम बजट पेश किया गया है जिसमें कहीं ना कहीं बिहार को विशेष राज्य के दर्जा की मांग आप भी कर रहे थे, राष्ट्रीय अध्यक्ष भी कर रहे थे, लेकिन उस पर भी अभी कुछ बातें नहीं हुई। आपने ट्वीट भी किया है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला।
देखिए, नहीं मिला तो हम अभी भी उम्मीद करते हैं, क्योंकि आज बजट पेश हुआ है, पारित नहीं हुआ है। पारित जब होगा उस वक्त तक निश्चित रूप से हम उम्मीद करते हैं, हम मांग फिर दोहराते हैं कि वित्त मंत्री जी ध्यान देंगे और विशेष राज्य का दर्जा बिहार को मिलेगा, क्योंकि बिना विशेष राज्य का दर्जा मिले बिहार लगातार मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में काम कर रहा है, आगे बढ़ रहा है, लेकिन उसके बावजूद हम विकसित राज्यों की श्रेणी तक नहीं पहुंच पाए हैं। तो इसका क्या रास्ता हो सकता है? रास्ता एकमात्र है कि विशेष राज्य का दर्जा बिहार को मिले। तो इसलिए हम लोग इस मांग को लगातार उठा रहे हैं, उठाते रहेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि इस मांग पर जरूर केंद्र की सरकार ध्यान देगी।
लेकिन सर, लगातार बीजेपी तो कह रही है जब विशेष पैकेज मिल गया है तो विशेष राज्य के दर्जे के लिए इतना मांग क्यों?
आखिर मिल गया है नहीं मिला है वो एक बहस अलग है, मिला कि नहीं मिला, लेकिन हम यह कहना चाहते हैं कि बिहार आखिर विकसित राज्यों की श्रेणी में वहाँ तक क्यों नहीं अभी तक पहुँच पाया, कैसे पहुँचेगा, इसका कोई फार्मूला तो लोग बताएं। पंद्रह साल सत्रह साल से एनडीए की सरकार अच्छा काम कर रही है बिहार में, मुख्यमंत्री जी निरंतर कोशिश कर रहे हैं, बिहार में हर सेक्टर में काम भी बहुत हुआ है। इतना काम हुआ कि आज़ादी के बाद जितना काम नहीं हुआ उतना काम बिहार में हुआ, फिर भी हम वहाँ नहीं पहुँच पाए। तो इसका रास्ता क्या हो सकता है? वहाँ आखिर पहुँचेंगे कि नहीं पहुँचेंगे हम लोग? इसी तरह से हम लोग पीछे पीछे चलेंगे और पिछड़ा राज्य बने रहेंगे। वहाँ तक पहुँचना है तो विशेष राज्य का दर्जा चाहिए बिहार को।
राजद के प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो कह रहे हैं केवल जुमलेबाजी रह गई है विशेष राज्य का दर्जा, जब डबल इंजन की सरकार है तो फिर क्यों मांग कर रहे हैं, सीधे लेके दिखा दें।
देखिए, राजद के लोग क्या कह रहे हैं नहीं कह रहे हैं उससे हमारा कोई मतलब नहीं है।
बिहार की जनता चाह रही है विशेष राज्य का दर्जा, इसलिए हम इस मांग को आगे बढ़ा रहे हैं।
शिक्षा मंत्री के तौर पे जब आप रह चुके हैं तो इसके लिए बजट में कैसा आपको देख रहे हैं?
देखिए, शिक्षा में इस बार कोरोना के चलते जो कई साल से बच्चे पीछे छूट गए हैं, ऑनलाइन पढ़ाई होती है लेकिन वीकर सेक्शन के बच्चे उतना नहीं कर पाते हैं, उसको ध्यान में रखते हुए अलग से पूरक शिक्षा की व्यवस्था की गई है इस बजट में। तो इस दृष्टि से कई ऐसे काम हुए हैं बजट में जो बहुत प्रशंसनीय हैं, अच्छी घोषणा है। तो उस दृष्टि से हम इस बजट की प्रशंसा करते हैं।
ओवरऑल बिहार के लिए क्या?
अब बिहार के लिए तो कहा ना भैया, हमने बिहार के लिए कहा है कि विशेष राज्य का दर्जा नहीं हुआ, इसलिए उम्मीद हम लोगों की थी, उम्मीद पूरी नहीं हुई, तो अब उसके निराश हैं हम लोग।
तो साफ तौर पर आपने सुना कि Upendra Kushwaha का कहना है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना ही चाहिए था, इसको लेकर हम लगातार प्रयासरत हैं और जिस तरीके से जो तमाम पूरा बजट है वो कहीं ना कहीं खुश करने वाला बजट है, लोगों के लिए अच्छा बजट है, लेकिन बिहार के लिए कहीं ना कहीं अभी भी चिंता का विषय है कि विशेष राज्य का दर्जा क्यों नहीं मिल रहा। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें dtv bharat. नमस्कार।